Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आजकल मार्केट में नए आलू आ रहे हैं और नए आलू की कोई भी रेसिपी, स्नैक्स, breakfast, सब्ज़ी कुछ भी बनाई जाए बहुत ही स्वादिष्ट लाजवाब लगती है। तो आज हमने आलू से स्नैक्स बना करके तैयार किए हैं, जिनको बनाना बेहद आसान है और खाने में बहुत ही लजीज स्वादिष्ट लगते हैं। तो मैंने मीडियम साइज़ के यहाँ पर, छोटे साइज़ के भी हैं, दो मीडियम साइज़ के हैं, छः आलू यहाँ पर मैंने उबाल लिए हैं और इनको सबसे पहले हम हाथ से इस तरीके से मैश कर लेंगे। आप चाहें तो मैसर से भी कर सकते हैं, लेकिन इनको है ना हमको एकदम फाइन मैश करना है, मतलब इसमें आलू नहीं रहना चाहिए, अच्छे तरीके से मैश कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें एक चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे, दो पिंच हल्दी पाउडर डालेंगे और इसके बाद हम इसमें एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक डालेंगे। इसके बाद हरा धनिया बारीक कटा हुआ इसमें हम ऐड करेंगे और आधा चम्मच गरम मसाला ऐड करेंगे। और इसके बाद हम इसमें दो चम्मच, ये मीडियम चम्मच है, छोटा भी नहीं है और ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, दो चम्मच रिफाइंड ऑयल ऐड करेंगे। और इसके बाद हम इसमें एक ये सीक्रेट चीज़ डालेंगे, ये है कॉर्नफ्लोर। इसी की वजह से जो हमारे स्नैक्स हैं बहुत ही कुरकुरे और लाजवाब बनकर तैयार होंगे। तो हमने दो बड़ा चम्मच भर के कॉर्नफ्लोर ऐड किया है। और थोड़ा ज़रूरत पड़ती है, अगर अच्छे से ये हमारा डो नहीं तैयार होता है मिलाने के बाद, तो हम इसमें एक चम्मच कॉर्नफ्लोर और भी ऐड कर सकते हैं। तो देखिए पहले मिला करके देख लेते हैं। तो ये अच्छे तरीके से दो चम्मच से ही जो है हमारा डो बन करके रेडी हो गया है। यदि आपका थोड़ा पतला चिपचिपा ज़्यादा बनता है तो आप एक चम्मच कॉर्नफ्लोर और मिला सकते हैं। अभी हम क्या करेंगे, अपने हाथों पर थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल लगाएंगे दोनों हाथों पर, जिससे कि ये जो हमने मिश्रण तैयार किया है ये हमारे हाथों पे चिपके ना और किसी भी शेप के, मनचाहे शेप के हम स्नैक्स बना करके तैयार कर सकें। तो बस इनको हम इस तरीके से पेड़े के जैसे निकालेंगे, गोल गोल लड्डू के जैसे बनाएंगे और गोल बनाने के बाद इसको हम थोड़ा सा हथेली से दबा देंगे, इसको चपटा शेप दे देंगे इस तरीके से। आप किसी और शेप के भी बना सकते हैं। तो बस देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से मैं दूसरा भी बना के रेडी कर रही हूँ और सभी आ, मतलब सभी हम जो स्नैक्स हैं वो इसी तरीके से बना करके रेडी कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सारे जो हमारे स्नैक्स हैं वो बन करके तैयार हो चुके हैं। तो अब हम इनको चलिए फ्राई कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर गैस चूल्हा ऑन करके कढ़ाई रखी है और उसमें ऑयल ऐड कर दिया है। जैसे ही ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा, हो गया है देखिए, तो इसमें हम जितने भी कढ़ाई में आ सकते हैं पाँच छः, इसी तरीके से हम अपने स्नैक्स इसमें ऐड कर देंगे एक एक करके।
और गैस की जो फ्लेम है उसको मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर लगभग दो मिनट के लिए इनको ऐसे ही छोड़ देंगे। ज़्यादा इनको हिलाएंगे नहीं, नहीं तो ये अच्छे से क्रिस्पी नहीं बनेंगे। और लगभग दो से तीन मिनट के बाद इनको देखिए, इनका कलर हल्का सा नीचे से सी फ्राई हो चुके हैं, तो हम इनको पलटी दे देंगे, इनको पलट देंगे। देखिए अब इधर की साइड से भी हम इनको दो से तीन मिनट के लिए सिकने देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, अलट पलट करके लगभग पाँच से छः मिनट में जो हमारे स्नैक्स हैं वो अच्छे से फ्राई होकर रेडी हो चुके हैं। बिल्कुल बढ़िया, ना ही फटे हैं और ना ही इनमें किसी तरीके का कोई और दिक्कत हुई है। तो बहुत ही लाजवाब, बहुत ही टेस्टी स्नैक्स जो हैं वो हमने झटपट से बना करके रेडी किए हैं। आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और इसी तरीके से दूसरा जो बैच है उसको भी हम सेम टू सेम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सारे स्नैक्स हम फ्राई कर चुके हैं। उनको आप सुबह मॉर्निंग breakfast में भी हम ले सकते हैं, स्नैक्स में के टाइम पे भी ले सकते हैं। तो चलिए, मैंने तो इन गर्मा गर्म इन स्नैक्स का मेरी फैमिली ने तो एंजॉय कर लिया है। अब आप भी वीडियो देख करके अच्छे से अपने घर पे इन रेसिपीज़ को ट्राई कीजिए। कुरकुरे बढ़िया तरीके से करारे स्नैक्स बनाइए और खाइए। मिलती हूँ फ्रेंड्स नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.